दोस्तो स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में दोस्तो चलिए बिहार के तमाम 15 बड़े ख़वरों के बारे में इस वीडियो में जानते हैं तो फटाफट से आप सभी कमेंट बॉक्स में जरूर बताए कि आप बिहार के की जिले में रहते हैं साथ ही अपनी तरब से आप इस वीडियो के एक प्यारा लाई जरूर कर दे साथ ही आपके मन में अगर कोई भी सवाल हो तो आप हमें नेचे कमेंट बॉक्स में जरूर पूछे आज की सबसे पहले के वर बिहार में ठंड की दस्तक घने कोहरे से जन जिवन पर असर राज में गया सबसे ठंडा पच्वा से बड़ी कंगनी जिहाँ बिहार में पिछले 24 घंडों में ठंड ने दस्तक दे दी है घने कोहरे और दिस्तक की समिसा के बेच कई सहरों का पारा सामाने से काफे नीचे आ गया पच्वा हवाव की प्रवाव से दक्चिन बिहार के अधिकतम सहरों में ठंड के सिरन बड़ी रही उत्तर बिहार में अभी दक्चिन पुर्वी हवाव की प्रवाव होने से ठंडा थोड़ी कम है हाला कि चमपारन के इलाके में बुद्वार को सुबह में घने कोरे की सिती देखी गई पढ़ना और गया में भी सुबह में घना कोरा रहा लेकिन दिन निकलने के साथ ही हाला कि जिन जगहों पर धूप निकली वहां भी धूप में ज्यादा गर्मी नहीं देखी गई पुर्णिया में दिनों भर विजिबिलीटी की समय से बढ़ी रही यह दोपार में भी द्रिस्ता मातर साड़े पाच सो मीटर की रही कटिहार और पुर्णिया में आधरता सो पर दिसक तक रिकॉर्ड की गई मौसम विभाग के माने तो पचवा हवाओ का प्रसार पिछले डेड़ दो दिनों से सुबह में बना है गया में इसके रप्तार आठ से दस किलोमेटर परते घंटी रही जबकि पाटना में अपेक्चा करेट कभी साथ तो कभी कम रही अगले दो दिन तक मौसम की इसी तरह की सिती सुबह में बने रहने के आसार है गाने कोरे की सिती अगले तीन चार दिन तक रहेगी लेकिन इसी बीच नियुंतम पारे में आंसिक बड़ोत्री भी देखी जाएगी अगली बड़ी केबर दिली से आगे निकला मुझपरपूर जानिये तए मानक से कितनी ज़्यादा जारे लिए है मुझपरपूर की आबो हवा जिया मुझपरपूर में प्रदूसर निस्तर विस्विस्वास संगटन के वर्दमार मानक से 27 गुना अधिक है दो मां पहले सितंबर में डवली एचो की ओर से नए मानक तई किये गए है इसके मताविक 24 गंटे में 15 माइक्रो प्रत्ति क्यूबिक मीटर 2.5 की मातरा दिक्तम 15 होनी चाहिए मुझपरपूर में यह 400 से उपर है डवली ओचे ने दो साल पहले ही मुझपरपूर को दुनिया के 20 प्रदूसर सरोग में एक बताया था इदर सहर की हवा में जहर की मातरा कम होने का नाम नहीं ले रहा है नेशनल एर क्वालिटी इंडेक्स में प्रदूसर के मामले में मुझपरपूर फिर दिल्ली से आगे निकल गया है मंगलवार को दिल्ली के आनन बिहार में हवा का प्यम 2.5 की अधिकता मातरा 356 मिली जबके मुझपरपूर में अधिकता मातरा 402 पर पहुच गई सहर की हवा में प्यम 2.5 की मातरा लगातार अधिक रहने से लोगों को कई तरह की स्वास संबन्दी दिकते हो रही है में गंबीर होती वायू प्रदसन के सितिस से निजात दिलाने के लिए नेशनल क्लीन एर प्रोग्राम चलाने का फैसला लिया गया है इसके ताहत मुझ के सचीव त्री पुरारी सरन के अधिक्सा में मंगलवार को स्टेरिंग कमिटी के बैठक हुए बैठक में नगर विकास एवं आवास विवाग द्वारा ठोस अप्षिष्ट को खुले में नहीं जलाने के समद्द में कॉल सेंटर स्टापित कर हेल्प लाइन नमर जारी करने का निर्दिस दिया गया है इसके द्वारा ठोस कच्रा को खुले में जलाने सम्मंद्द सिकाइदों का तौरित निवारान एवं नेंतरन किया जाएगा इसके खिलाब सक्त करवाई की जाएगी साती विवाग द्वारा इसका प्रचार प्रसार किया जाएगा भवान निर्मान तता पत निर्मान विभाग द्वारा खुले में भवान निर्मान तता विद्वन्स गतिविदियों का अकलन करेगा ऐसे तत्वों के खिलाब विभाग सक्त करवाई करेगा ऐसे निर्मान इस सलुक को कवर करना एवम जल छिड़काव अनिवार होगा अगली बड़ी ख़बर बिहार में तिसरी नजर से होगी गावों की सुरक्चा सहर के बाद अब गाम इन इलाकों में लगेंगे CCTV केमरे जा सुबे के सभी गावों में CCTV केमरे लगाने को लेकर पंचाइती राज बिभाग ने कार योजिना बनाई है ग्राम पंचाइतों की वाड प्रबंदन एवाम क्रिया नवन समतियों की अनुसंसा के अधार पर गावों में CCTV केमरे लगाये जाएंगे वाड समतियों के अनुसंसा के बाद पंचाइत इस्तर पर इसका अनुमदन भी होगा इसके बाद चिनित जगवों पर केमरे लगाए जाएंगे गाओं में अपरादे गटनाओं पर अंकुस लगाने महिलाओं और बच्चों की सिरक्चा मोहया कराने आदे माकसद से CCTV केमरे लगाए जाने की पाल पंचाती राज विवाग ने की है ताकि कोई भी गेर कानों ने काम करे तो वागटना केमरे में कैदो सके इससे दोसी की पहचान हो जाएगी दूसरी तरफ केमरे का भाई भी ऐसे लोगों में होगा विवाग ने अभी साब किया कि सरवजने की स्तलो और सरकारी वावनों CCTV केमरे लगाए जाएंगे बिजली के पोल पर ही अता समों केमरे लगेंगे हाला कि विवाग ने अभी कहा है कि विस्यस परिस्टों में नीजे मकान के बाहरी दिवार पर भी केमरे लगाए जा सकेंगे अगली बाड़ी ख़बर बिहार में सराब के खिलाब 26 नॉम्बर को बड़ा भिहान राजदानी पटना से हर गाउं तक सुरू हो गई है तयारी जिया बिहार में प्रकंड से लेकर जिला प्रमंडल और राज मुक्याले तक कि सरकारी करमचारी वो अबसर सराब नहीं पिने की सपत लेंगे इस सपत पत्र पर हस्तक्चर कर डियम के जरिये इसे मद निसेद उतपाद एवं निवंदन विवाग को भीजा जाएगा मद निसेद उतपाद एवं निवंदन बिवाग के अपर मुईके सचीव केके पाड़क ने इस बाबत सभी उप मुईके सचीव प्रदान सचीव सची प्रमंडलिया आयुक्त वा जिला पतादिगरी को पत्र लिखा है अगली बड़ी कावर 50 एकड में बनेगा बिहाटा का बस स्टेंड 270 करोड की जमीन पर तयार होगा पटना का दूसरा बस स्टेंड पश्चिम बिहार के यात्रियों को हो गया असानी पटना में दूसरे बड़े बस सिस्टेन के तैयारी तेज कर दी गई है या बस सिस्टेन 217 करोड की जमिन पर तैयार होगा बिहाटा के कनॉली में बनने वाले पटाली बस सिस्टेन के लिए 50 एकर जमिन नगर विकास एवं आवास विवाग ने धन जारी कर दिया है जल्दी जमिन अधिकरान कर उस पर काम सुरुक कर दिया जाएगा बिहाटा के कनॉली में बस सिस्टेन बनने से पश्चिम बिहार की तरह ब्यातर करने वाले यात्रियों को कभी सुईदा होगी पटना में दो दो बड़े बस सिस्टेन से पुर्वी और पश्चिमी बिहार आना जान देखने को मिल रहा है जिसका ताजा उदाहरन सुभी की दूसरा सबसे बड़ा अस्पताल नालंदा मेडिकल कोलेज अस्पताल में देखने को मिल रहा है जहां सिसु बिवाग में निमोनिया से ग्रसित बच्चों की सेंख्या दिनो दिन बढ़ती जा रही है बिमारी की सिक को गरम कपड़े से ढख कर रखे मा अपने बच्चों को अपना दूद पिलाई ताकि बच्चों को भरपोर पोश्टी कहार मिल सके गरम पाने का पर्योग करे अगर बाहर का दूद देते हैं तो बोतल में ना देकर गिलास में दे साथी मलेरिया से बचने के मचाहदानी का पर प्रस्ताव को केविनेट ने दी मंजूरी जिहां 19 नौमर को प्रधान मंत्रे नरेंदर मोदे ने क्रिशिक कानून को वापस लेने का एलान किया था कल केंदरे केविनेट ने तिनों नए क्रिशिक कानून के वापस के प्रस्ताव के मंजूरी दे दी है अब इस प्रस्ताव को संसत के सित कालिन सत्र में दोनों सदनों में पारित कराया जाएगा जिसके बाद क्रिसी कानून को खतम किया जाएगा अगली बड़ी ख़बर पटना में तेजी से बढ़ने लगे हैं कोविट के मरीज साथ दिनों के आकड़े ने उड़ाई स्वास्त विवाग की नेंद जिहाँ बिहार के राज़ाने पटना में कोरोना संक्रमन के मामले गत साथ दिनों में तेजी से बढ़े हैं इसी बेच सहरीचिर के 21 महले में 31 नई संक्रमित मिले हैं इसके बीपरित बार मसोड़ी और सबतंच प्रकण में एक-एक संक्रमित मिला है 34 में से सिर्फ 2M से पटना में भरती है जबकि 32 होम आइसलेशन में है सबी की हालत इस्तिर बताई जा रही है इन में से करीब 50 फिजिक के और 40 सिया उस से कम है बताती चले कि विसेसे को को आसंका थे कि चट महापर के 5 दिन बाद कोरोना संक्रमितों की सिंक्या बढ़ सकती ह इसके देखते हुए कोरोना के लिए सबसे समय दन सील माने जाने होले पटना जिले में 15 से 22 नौमर के बीच मिले संक्रमितों का आकड़ा तयार किया गिया है आगली बड़ी कबर कोरोना वैक्सिन की दूसरी डोज लेने वालों को सरकार फ्री में देगी टीवी फ्रीज समित ये समान मंगल पाने ने कर दिया है अलान जी हस्वास्त मंतरी मंगल पाने ने कहा कि बिहार में कोविट 19 के सेकेंड डोज लेने वालों को लकी ड्रा के मैदम से टिवी फ्रीज, मिकसर, ग्राइंडर, कुकिंग, गैस, सिलिंग, फेन, कमल आदे दिये जाएंगे उन्होंने बताए कि कोविट 19 के सेकेंड डोज में ब्रेदिल लाने के उदेश से सेकेंड डोज के लिए नेदारित तितिके साथ देन के बितर लाबारतियों दुवारा टिका करन कराने परे उन्हें ड्रा के मैदम से पुरुसकरित किया जाएगा पाड़े ने कहा कि लखी डोग के आउदे 27 नॉवंबर से 31 दिसम्बर निदारित की गई है पुरुसकार योजना के तहत हर प्रकण में एक विजेता को बंपर पुरुसकार एवं दस विजेता को प्रतिस सप्ता संतोना पुरुसकार अगा में पांच सप्ता तक दिया पर है रासन दुकानों से जुड़े ऐसे लोगों को अगले वर्स से पोसक तत्व का भरपूर चावल मिलेगा केंद्र सरकार ने प्रदेश को 30 लाग टन फोटिफाइड राइस की आपूर्ति की सामाती दी है यह चावल सभी 38 जिलों की कूल 48,824 पिडियस दुकानों की को बीच सीरीज सुविता, 750 एमोलेंस खरेदेगी नितिस सरकार जिए बिहार में भी नीजी वाहन मालिकों को बीच सीरीज भारत सीरीज की सुविता दिया जाएगी इससे एक राज से दूसरी राज में इस्तांतरीत होने वाले सरकारी और नीजी चेत्र के पदादिकारियो और करमचारियों को अपने निजी वहानों के लिए अनापत्ति परमान पत्र लहीं लेना होगा मुखिमांतरी नितिस कुमार की अधिक्स्ता में हुई राजी केविनेट की बेठक में या निने लिया गया है मेठक में कूल 22 प्रसाओं को मंजूरी मिली है इसके अलावा सुविक के हर प्रकंड में एडवांस लाइब सपोर्ड एमूलेंस की सुविदा होगी इसको लेकर केविनेट ने 750 नए एमूलेंस की खरीद की सुखिर्थी दी है इन में 534 एडवांस लाइब सपोर्ड एमुलेंस और 260 बेसिक लाइब एमुलेंस करे दी जाएगी इसके लिए 96 करोड 12 लाग की स्विकिरती भी केविनेट ने दी है अगली बड़ी खबर सभी एंजिनेरिंग और पॉले टेकनिक में दो दो स्मार्ट क्लास की स्विकिरती जिहां राज के सभी राज के एंजिनेरिंग कोलेजों और राज के पॉले टेकनिक कोलेजों वा महिला पॉले टेकनिक कोलेजों में सो MPS इंटरनेट की कनेक्टिविटी वो वाइपाई की सब्कना की जाएगी इस अपना हुआ रख रखाव के लिए 89.11 करोड की सिकर्टी भी दी गई है अगली बड़ी ख़बर ट्रेनों से स्पेसल टेग हटा तो भाड़े में 20-30 फिजदी आई कमी देश के 3110 ट्रेनों का किराया हुआ अपडेट जियां ट्रेनों से स्पेसल टेग हटने के बाद यातरी किराया में 20-30% की कमी की गई है सेकेंड सिटिंग में जहां 10-20 रुपिया कम हुए हैं वहीं स्लिपर की किराया में भी 100 रुपिय से अधिक की बचत होगी ऐसी के किराया भी 300-400 रुपिय तक कम हुआ है देश बर के 3110 ट्रेनों अप पहले की तरह किराय लगेगा ट्रेनों को पुराने नंबर और पहले से निर्दारित कराये पर चलाने के लिए 14-21 नौंबर तक कम्प्यूटर में सिस्टम को अपडेट किया गिया है और अंध की बड़ी केवर अमीर अमबानी को लगा जटका गोतम अडानी ने मुके सम्मानी को पीछे छोड़ा या उपलब्दी गोतम अडानी ने पहली बार हासिल की है गोतम अडानी की संपती इस साल जनौरी से अब तक 55 अरब डॉलर बढ़ी है जबकि मुके सम्मानी की संपती केवर 14.03 अरब डॉलर बढ़ी है आज के लिए आपका स्वाल बताए कि बिहार में नेतिस सरकार के 16 साल पूरे होने पर आप सरकार को केन की नियोजनाओं के लिए बताए देना चाहेंगे इसका जवाब आप हमें नीचे कॉमेंट करके जरूर बताएं